नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel vet success with PG में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपसे सभी दोस्तों के काफ़ी सारे कमेंट आने के बाद में ये वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आप, आप सभी दोस्तों से ये बातें करने वाला हूँ कि जो आज की जो डेट के अंदर जो उनतीस दिसंबर की डेट जो मैंने दी थी पशुधन सहायक भर्ती से रिलेटेड मीटिंग होने वाली थी, उस मीटिंग के अंदर क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था विस्तृत रूप से इस चर्चा के इस वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो कंप्लीट वीडियो देखना है। जितने भी आपके दोस्त हैं जो पशुधन सहायक की तैयारी कर रहे हैं या फिर कह सकते हैं LSA यानी लाइव स्टॉक असिस्टेंट की तैयारी कर रहे हैं राजस्थान के अंदर रह के, उन सभी दोस्तों को मैं कहना चाहूँगा कि इस भर्ती से रिलेटेड जो भी न्यूज़ आपको मिलती है वो हमारे चैनल के माध्यम से एक पल पल की जो अपडेट है वो आपको मिलती रहेगी। तो इसलिए आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि आप सभी दोस्त एक बार वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को एक बार शेयर कर दें ताकि जितनी भी जानकारी है उन सभी दोस्तों तक पहुंच सके जो इस रिक्वायरमेंट के लिए अपनी तैयारी कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आप सभी दोस्तों को बताना चाहूँगा कि उनतीस तारीख को एक मीटिंग हुई थी और उस उनतीस तारीख की मीटिंग के अंदर आप सभी दोस्तों को बताना चाहूँगा क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। पहले भी मैंने आप सभी दोस्तों को बताया था कि लगभग एक महीने पहले का एक वीडियो डाला था कि उनतीस तारीख को आपकी मीटिंग होने वाली है और पशुधन सहायक से रिलेटेड, इस भर्ती से रिलेटेड उनतीस जो दिसंबर था उसको मीटिंग होने वाली थी और हुई भी थी। ठीक है दोस्तों, लेकिन मीटिंग के अंदर क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, भर्ती कब तक आ सकती है कब तक नहीं आ सकती है, अगर लेट आती है तो क्या कारण हो सकते हैं, उन सभी पे हम चर्चा करेंगे। और आपके जितने भी दोस्त जुड़े हुए हैं वो एक बार सेशन को शेयर कर दे ताकि जो बचे हुए दोस्त हैं, आप सभी दोस्तों के जानकार जो भी परिचित कैंडिडेट हैं जो पशुधन सहायक की तैयारी कर रहे हैं उनको भी पता चल सके कि जो लाइव सेशन चल रहा है या फिर जो भी रिकॉर्डेड वीडियो आपके सामने आता है तो उनसे ही हमारे चैनल के माध्यम से आपको जो छोटी छोटी न्यूज़ है वो मिलती रहेगी। ठीक है दोस्तों, तो मैंने पहले भी आप सभी को बताया है कि उनतीस तारीख के लिए एक मीटिंग होने वाली थी और हुई भी थी, लेकिन उस मीटिंग के अंदर क्या इफेक्ट पड़े थे भर्ती से रिलेटेड, कौन से कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन पे चर्चा हुई थी हुई थी या नहीं हुई थी, इसके ऊपर हम चर्चा करने वाले। तो जिस प्रकार से आप मेरे पीछे देख रहे हो तो यहाँ पे देख सकते हो बनवारी लाल जी बुनकर है जो वेटसा के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं, उनके माध्यम से मुझे सूचना मिलती है और कई ऐसे सूत्र हैं जिनके माध्यम से मुझे सूचना मिलती है। उन सूचनाओं के अकॉर्डिंग मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ। तो आपने देख भी लिया होगा कि मेरे पीछे की तरफ आप जिस प्रकार से देख रहे हो कि मीटिंग चल रही थी और मीटिंग के अंदर सभी जो जितने भी कैंडिडेट है जो वहाँ पे गए थे, जो भी पदाधिकारी या फिर कह सकते हैं पशुधन भर्ती से रिलेटेड जो भी अधिकारीगण हैं वो वहाँ पे गए थे और जो सचिव है, प्रदेश अध्यक्ष है, वो सभी गए वहाँ पे। उनके सामने जो बातें हुई थी उनके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। जिस प्रकार से आप प्रदेश अध्यक्ष को देख सकते हो, बनवारी लाल जी बुनकर जी। और यहाँ पे जानकारी आप लोग को मैं बताना चाहूँगा कि सबसे पहली जो इम्पोर्टेंट बात है, उस इम्पोर्टेंट बात के अंदर विसंगति को लेके कुछ मुद्दे पे चर्चा हुई थी, यानी भर्ती से विसंगतियाँ चल रही है उससे रिगार्डिंग कुछ चर्चा हुई थी जितना मुझे पता चला है। और एक इम्पोर्टेंट बात मैं स्पष्ट कर देता हूँ कि जितनी भी जानकारी मुझे मिलती है उससे रिकॉर्डिंग ही, यानी उसके अकॉर्डिंग ही मैं आप लोग को सूचना प्रोवाइड करवाता हूँ। इससे ज़्यादा मेरे पास कोई भी ऐसी सूचना नहीं होती है जो मैं अपनी तरफ से जोड़ के या फिर फेक न्यूज़ आप तक पहुंचाने की कोशिश करूं। ऐसा मेरा कोई उद्देश्य नहीं है। अगर बनाना चाहता तो मैं कल भी वीडियो बना सकता था इस भर्ती से रिलेटेड, क्योंकि कल इससे रिलेटेड जो भी न्यूज़ मुझे मिली थी उससे रिलेटेड मैंने फिर उस पर मंथन किया और इधर उधर से और पता किया और पता करने के बाद में ये आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मेरा कोई ऐसा उद्देश्य नहीं होता कि आप सभी दोस्तों को भ्रमित करूं, लेकिन जितनी भी जानकारी मुझे मिलती है वो आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूं। और एक इम्पोर्टेंट बात यह है कि मेरे पास काफ़ी बच्चों के, यानी जो भी दोस्त है, जो भी कैंडिडेट है, जो पशुधन सहायक की तैयारी करें, उन सभी दोस्तों के मैसेज कॉल आते थे और जो कॉल्स है वो मैं अटेंड नहीं कर पा रहा था। तो उसके लिए मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूँगा कि आपको व्हाट्सअप नंबर दिए हुए हैं, उनके ऊपर मैसेज कर दीजिएगा। जो भी मुझे जब भी मैं उस मैसेज को देखूंगा तो वहां पे रिप्लाई देने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। और जितने भी कैंडिडेट मुझे कॉल मैसेज करते हैं उनको पता भी होगा कि मैं रिप्लाई देने की हंड्रेड वन परसेंट कोशिश करता हूँ और रिप्लाई देता भी हूँ। ठीक है दोस्तों, तो जितने भी कैंडिडेट हैं जो कॉल करते हैं बे बेवजह परेशान होते हैं कि कॉल अटेंड नहीं करते, उन सभी दोस्तों को मैं कहना चाहूँगा एक बार फिर से कि वो मैसेज टाइप करे और मैसेज करे ताकि उसका रिप्लाई मैं दे सकूँ। हो सकता है कभी कभी क्या है कि फ़ोन अटेंड नहीं कर पाता, तो सभी दोस्तों को मैं निवेदन करना कर रहा हूं कि आप मैसेज कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस भर्ती से रिलेटेड जो भी जानकारी मैं आप लोग को बताने जा रहा हूं, इंपॉर्टेंट जानकारी है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मेरे जिस प्रकार से आप पीछे देख रहे हो, यहाँ पे वेतन विसंगति प्रशिक्षण समिति से हुई बैठक में समिति के अध्यक्ष खेमाराज जी चौधरी से मिले मिले संगठन के जो भी पदाधिकारी है, जैसे प्रदेश अध्यक्ष बनवारी लाल जी बुनकर है, सुनील कुमार है जो झुंझुनू से है, और चन्नाराम है, सौभाग सौभाग सिंह है, राहुल कल्लाल जी है और बादल मीना व अन्य पदाधिकारी से उठाई अपनी मांगे पशुधन सहायक की पे स्केल जो आयुर्वेदिक कंपाउंडर है उसके बराबर होनी चाहिए। तो सबसे पहला मुद्दा यही है दोस्तों कि आपकी जितनी भी वैकेंसी आने वाली है उस वैकेंसी से रिलेटेड वेतन तो कम से कम वो होना चाहिए, या उस एक जायज़ मांग को एक जायज़ समय पे एक टाइम पे उठाना ज़रूरी भी होता है, चाहे वैकेंसी कुछ टाइम के बाद में आए या वैकेंसी अभी भी आए। ठीक है, कभी भी वैकेंसी आए, लेकिन उस भर्ती से रिलेटेड जो एक मुद्दा होता है उस मुद्दे को पूरी ऑल ओवर जितनी भी वैकेंसी पहले से भरी हुई है, जो जितने भी पद खाली है, उसे रिगार्डिंग एक जो मांग होती है वो एक टाइम, निश्चित टाइम पे उठाई जाती है। तो उनतीस दिसंबर को जो मीटिंग हुई थी उसके अंदर एक अहम मुद्दा हुआ था कि पे मैट्रिक्स जो है, पे स्केल है, उसको बढ़ाया जाए। जो कंपाउंडर यहाँ पे जिस प्रकार से आप देख रहे हो, जो कंपाउंडर है, आयुर्वेदिक जो कंपाउंडर है उसके पे स्केल, उसका लेवल होना चाहिए। उस लेवल की जो वेतन है उनको जितना वेतन मिलता है उतना ही पशुधन सहायक को मिलना चाहिए। और पशुधन सहायक जो नाम परिवर्तन है उसके, उसको लेकर भी कुछ संशय चल रहा है, उसके लिए भी ज्ञापन दिया जा चुका है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ है। लेकिन मैं आशा करता हूं कि जल्दी ही उसका, उसका भी जो सॉल्यूशन है वो निकलेगा और नाम पद नाम जो है वो परिवर्तन जरूर होगा। जिस प्रकार से हमारे जितने भी पदाधिकारी हैं वो कोशिश कर रहे हैं उससे रिगार्डिंग, तो मैं आशा करता हूं कि सरकार को इस, इस बात पे संज्ञान लेना चाहिए और जल्दी से जल्दी इस नाम को परिवर्तन भी करना चाहिए। और जो पे स्केल की बात करते हैं तो पे स्केल बढ़ना चाहिए, चाहे मैं इस जॉब में हूँ या नहीं हूँ, कोई है या नहीं है, लेकिन अगर बात करें पैसों की या वेतन की बात करते हैं तो जि-, जितने भी अन्य जो डिग्रीधारी है या डिप्लोमाधारी है उनसे कम ही वेतन अभी पशुधन सहायक को मिल रहा है। लेकिन मैं आशा करता हूं कि जल्दी से जल्दी इस वेतन को भी बढ़ाया जाए और जितना जो समकक्ष जो डिग्री है या डिप्लोमे के समकक्ष जितना वेतन आयुर्वेदिक विभाग को मिल रहा है उतना ही पशुधन सहायक को मिले। ठीक है दोस्तों, ये बातें हो गई। उसके बाद में जो पशुधन सहायक पे स्केल से बात करें, इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट बात पे हुई थी कि जो पदोन्नति होती है यानी जो प्रमोशन होते हैं उस प्रमोशन को जो पशुधन सहायक से लगा के आगे तक जैसे जैसे बढ़ते हैं तो उसमें टेन परसेंट यानी टेन सीटें आरक्षण होनी चाहिए। जितनी भी वैकेंसी निकलती है डॉक्टर की, बीवीएससी लेवल के डॉक्टर की डायरेक्ट वैकेंसी निकलती है, उस डायरेक्ट वैकेंसी के लिए दस परसेंट ऐसी वैकेंसी होनी चाहिए जो पशुधन सहायक है क्या करे, क्रमोन्नत हो यानी प्रमोशन होके उसके ऊपर जाए। जैसे जो आईएएस लगते हैं, आईपीएस लगते हैं, उन पे भी जो आर, आरपीएस होते हैं, राजस्थान आरएस होते हैं, जो आईएएस लेवल पे चले जाते हैं और आरपीएस होते हैं वो आईपीएस पे चले जाते हैं। उसी प्रकार यहाँ पे ये बताया गया है कि जो वीवीएससी लेवल की वैकेंसी होती है उनमें टेन वैकेंसी ऐसी होनी चाहिए या सौ पे टेन वैकेंसी ऐसी होनी चाहिए जो प्रमोशन के अकॉर्डिंग भरी जानी चाहिए। ये मुद्दा मुझे अच्छा लगा और मैं सभी दोस्तों से निवेदन करना चाहूँगा कि आप भी इसके पक्ष में होइए, ताकि अगर आप अभी इस भर्ती के अंदर तैयारी कर रहे हो, हो सकता है नेक्स्ट जो, जो भी भर्ती आ रही है उस भर्ती के अंदर आप लग जाते हो, लगने के बाद में क्या होगा, इसमें आपको प्रमोशन में बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, तो आपको भी इसका बेनिफिट मिलने वाला है, तो आप भी इसका सहयोग करिए। ठीक है, ये हो गए दस सीटें आरक्षण करने और नोडल स्तर पर पद सर्जित करने की जो मांग है वो भी यहाँ पे रखी गई। प्रदेश अध्यक्ष बनवारी लाल जी बुनकर ने वार्ता के बाद समिति का जताया आभार, आभार जताया है, तो मैं भी आभार जताता हूँ कि जितनी भी मांगे हैं उनको कंप्लीट की जानी चाहिए, सरकार को संज्ञान लेना चाहिए इस चीज़ पे। और पद नाम परिवर्तन है, वेतन है, या फिर जो टेन वैकेंसी वैकेंसी जो रिजर्व रखने की बात है, उन सभी पे चर्चा होनी चाहिए और उसको एक स्थायी लेवल पर या जल्दी से जल्दी नोटिफिकेशंस निकाल के सरकार को ये बताना चाहिए कि ये सारे के सारे काम हो रहे हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं भर्ती से रिलेटेड। तो भर्ती के बारे में अभी इंपॉर्टेंट कोई जानकारी नहीं मिली है। इंपॉर्टेंट का मतलब यही जो मुद्दे थे उन मुद्दों पे बातें हुई है, लेकिन जो भर्ती है आपकी वो फरवरी के अंदर आने की पूरी पूरी संभावना है, यानी फरवरी और मार्च के अंदर आपकी वैकेंसी आ जाएगी। और उस वैकेंसी को आने के लिए सबसे पहले बात तो ये वेतन से विसंगतियाँ चल रही है, उस विसंगति को कंप्लीट की जाएगी। देखिए दोस्तों, मार्च अप्रैल या कह सकते हैं फरवरी मार्च के अंदर वैकेंसी आने के दो मुख्य चांस है या मुख्य कारण है। तो मैं आप सभी दोस्तों को बता देता हूँ कि 2021 तो चली गई है और 2022 आने वाली है, अब एक दिन के बाद में 2022 आ जाएगी। तो आप सभी को पता होगा कि 2021 के अंदर किसी भी प्रकार की वैकेंसी पशुधन सहायक से रिलेटेड नहीं आई थी, लेकिन 2022 के अंदर फरवरी या मार्च के अंदर आपकी वैकेंसी 101% आ जाएगी। जहां तक मुझे पता चला है कि डायरेक्ट उन्होंने नहीं बताया, इनडायरेक्ट ने मुझे संकेत कर दिया है कि मार्च और जो फरवरी मार्च के अंदर आपकी वैकेंसी आ जाएगी। उस वैकेंसी से मुख्य जो कारण है लेट होने के, वो है पहला पदनाम परिवर्तन को लेके चल रहा है, क्योंकि वैकेंसी आएगी तो उसमें जो नाम आएगा, जैसे वीडियो आया, ग्राम विकास अधिकारी आया था पहले, ग्राम सेवक था, तो वो जो नाम परिवर्तन है वो नाम होने के बाद में आपकी जो नई वैकेंसी आएगी वो एक नए नाम के साथ जो वैकेंसी आएगी, ठीक है। पहला कारण ये हो गया। दूसरी कारण ये है कि जो टेन परसेंट वैकेंसी है उनको रिजर्व रखने वाली जो जो चल रहा है अभी, उसमें नोटिफिकेशन निकालना और टेन परसेंट किसको आरक्षित करेंगे वो बीवीएससी लेवल की बात है, लेकिन उस भर्ती को कहीं ना कहीं पशुधन सहायक भर्ती को भी यहाँ पे प्रभावित किया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तीसरी बात है वेतन को लेकर, ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है। एक तो नाम परिवर्तन वाला और सेकंड जो ये है जो वेतन वाली चीज है। जो वेतन को लेके बात करें तो वेतन बढ़ना चाहिए और वेतन अगर कंप्लीट हो जाएगा कि इस इतना वेतन आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इस भर्ती से संबंधित जो भी मीटिंग होगी मैं आपको अवगत करवाता रहूंगा। और जैसे विज्ञप्ति आएगी या कोई भी नोटिफिकेशन आता है विज्ञप्ति आने से पहले पहले, तो भी मैं आप लोगों को बताता रहूंगा, ताकि आपको किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन का सामना ना करना पड़े। और मैं सभी दोस्तों को बताना चाहूँगा, जो भी इंफॉर्मेशन मुझे मिलती है, ऑथेंटिक न्यूज़ मिलती है, वो भी आपको बताने की कोशिश करता हूं। अदरवाइज मैं किसी भी प्रकार का वीडियो, फेक वीडियो लाने की कोशिश भी नहीं करता, ठीक है दोस्तों। तो आप सभी दोस्तों से निवेदन करना चाहता हूं कि फरवरी और मार्च के अंदर आपकी वैकेंसी आने की हंड्रेड वन परसेंट संभावना है, संभावना नहीं है मान के चलिए हो गई, ठीक है। लेकिन जो दो कारण मुख्य मैंने आप लोगों को फिर से बता देता हूं, एक तो नाम परिवर्तन यानी पदनाम जो परिवर्तन है उसको लेके, और दूसरा वेतन से संबंधित है उसको लेके, दो मुख्य कारण है जिसकी वजह से आपकी भर्ती थोड़ी सी अटकी हुई है। और जो पद बढ़ने वाली बात है उस तो पद पद जो बढ़ने वाले हैं उनको लेके भी थोड़ी सी लेट हो रही है, तो इसलिए फरवरी और मार्च के अंदर आपकी वैकेंसी आ गई, तो आप निश्चित रहिए और अपनी तैयारी को निरंतर बना के रखें। और जो भी न्यूज़ आएगी मेरे पास मैं आप लोग को बताता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, तो अपने दोस्तों को एक बार शेयर कर दीजिएगा और वीडियो पे या लाइक करें और चैनल पे पहली बार विजिट करें तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आशा कर रहा हूँ कि वीडियो अच्छा लग रहा है, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब जरूर करें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत दोस्तों, धन्यवाद, thank you, thank you so much.